नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है Govt Employees Welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, वन रैंक वन पेंशन पर सुप्रीम कोर्ट में फाइनल हियरिंग हुई है, तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं पूरी बड़ी खबर को विस्तार से कि आखिर सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला सुनाया है। इससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक शेयर हमारी मेहनत का फल होता है।
दोस्तों आपको बता दें कि वन रैंक वन पेंशन का मामला न्यायमूर्ति डॉक्टर डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति इंदिरा बनारंगे की अदालत में छः कोर्ट नंबर छः में सूचीबद्ध किया गया था। और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में जो हमारी बारी है वो तेरह सौ पचासवें नंबर पर आई थी और न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ ने ये सलाह दी है कि इस मामले में दलीलों और जबानी दलीलों देने के लिए तीन से चार घंटे की ज़रूरत होगी। यानी कि दोस्तों न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ जी ने कहा है कि इस मामले में सुनवाई के लिए लगभग तीन से चार घंटे लगेंगे और उन्होंने कहा कि हमारे पास इतना समय नहीं है कि इस सुनवाई में आपको इतना समय दिया जा सके। और दोस्तों इसके बाद न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ जी ने ये सुझाव दिया है कि हम दीपावली के बाद की अगली तारीख तय करते हैं जिसमें वन रैंक वन पेंशन मामले में अगली सुनवाई होगी। और दोस्तों इसके बाद में हमारे वकील श्री बालाजी श्रीनिवासन जी ने जोर देकर कहा कि पिछली बार भी यही दलील सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दी गई थी। बालाजी ने जोर देकर कहा कि आज ही हम अंतिम बहस के लिए तैयार हैं। न्यायमूर्ति ने अगली तारीख अठारह नवंबर दो हज़ार बीस बुधवार को दी है। न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ जी ने कहा है कि वन रैंक वन पेंशन मामले में जो अंतिम सुनवाई है वो अठारह नवंबर दो हज़ार बीस को बुधवार को होगी। तो दोस्तों अब असली वाली वन रैंक वन पेंशन की मांग और पेंशन रिवीजन को लेकर जो मुद्दा है सुप्रीम कोर्ट में, वो उसकी अगली फाइनल हियरिंग अठारह नवंबर दो हज़ार बीस को हो सकेगी। तो ये थी एक लेटेस्ट खबर वन रैंक वन पेंशन के संदर्भ में। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि सर्विंग और रिटायर फौजी जवानों से संबंधित हर नई खबर आपको हमेशा मिलती रहेगी। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।